दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं ऐसे तीन प्रकार के पुरुषों के बारे में जिनके ऊपर ज़्यादातर औरतें और ज़्यादातर गर्ल्स उनके ऊपर ज़्यादा फिदा रहती है। मतलब उन पुरुषों ने अगर ठान ली ना कि मुझे इस औरत को पटाना है तो उनके लिए वो बाएं हाथ का खेल होता है, क्योंकि उनके पास ऐसी कुछ क्वालिटी होती है जो क्वालिटी किसी भी औरत को या फिर किसी भी गर्ल को ज़्यादा पसंद आती है। दोस्तों, अगर आपको भी ऐसा लगता है ना कि मुझसे भी कोई भी औरत जल्दी से जल्दी पड़ जाए, अगर मुझे कोई भी लड़की या फिर अगर मुझे कोई भी औरत पसंद आ गई तो उसको पटाने में मुझे ज़्यादा समय ना लगे, मेरी ज़िंदगी में अगर मैं सोचूं कि मुझे गर्लफ्रेंड बनानी है तो गर्लफ्रेंड बनाना मेरे बाएं हाथ का खेल हो, तो आज का वीडियो सिर्फ आपके लिए है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ऐसी तीन क्वालिटी, मतलब ऐसे तीन पुरुषों के बारे में और उनके अंदर होने वाली ऐसी तीन क्वालिटी के बारे में जो अगर आपके अंदर आप लाओगे ना तो आपको भी ये सब करना एकदम बाएं हाथ का खेल हो जाएगा। मतलब आपको भी किसी भी औरत को पटाना आपको भी एकदम आसान हो जाएगा। तो इसलिए दोस्तों आपको आज का वीडियो पूरा देखना पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। सबसे पहले प्रकार के जो पुरुष है या फिर सबसे पहले प्रकार की जो क्वालिटी है और वो कौन सी है कि दबंग पर्सनैलिटी। जी हाँ दोस्तों, क्या बोला मैंने? दबंग पर्सनैलिटी। दोस्तों अगर किसी भी पुरुष की पर्सनैलिटी एकदम दबंग है, मतलब उसके कपड़े पहनने का स्टाइल, उसके बात करने का स्टाइल, उसके लोगों के साथ रहने का स्टाइल, उसके बालों का स्टाइल, उसके दाढ़ी का स्टाइल, उसके मूछों का स्टाइल, मतलब वो पूरा का पूरा दबंग है। तो ऐसा दबंग पुरुष, मतलब ऐसी दबंग पर्सनैलिटी वाला पुरुष किसी भी औरत को जल्दी से जल्दी पसंद आता है और ऐसे पुरुष को देखकर कोई भी औरत उसके ज़िंदगी में जाने के लिए बिल्कुल भी नहीं सोचती है। मतलब ऐसा पुरुष जिसे देखकर औरत को ऑटोमेटिक लगे कि क्या पुरुष है, एकदम दबंग है, एकदम मस्त है, तो ऐसा पुरुष आपको बनना पड़ेगा, तभी दोस्तों कोई भी औरत या फिर कोई भी लड़की आपके ऊपर इम्प्रेस हो जाएगी। तो इस बात को ध्यान में रखें। और उसके बाद जो दूसरे प्रकार के पुरुष है और सो कौन से है कि ऐसे पुरुष जिनका अभी फिलहाल एक गुड इनकम सोर्स है या फिर जिनका फ्यूचर में गुड इनकम सोर्स कोई ना कोई बनने वाला है। तो दोस्तों इसका मतलब क्या है कि अगर कोई भी पुरुष फिलहाल मतलब अभी कोई ना कोई ऐसा काम करता है, वो काम कोई भी हो सकता है, मतलब जॉब है या फिर बिजनेस है, और कोई भी काम दोस्तों हो सकता है, पर किसी भी काम के थ्रू अगर उसके ज़िंदगी में, उसके लाइफ में एक अच्छा खासा इनकम सोर्स, मतलब अच्छे खासे पैसे उसके ज़िंदगी में आ रहे हैं और वो पुरुष उन पैसों के द्वारा अपने खुद के पैरों के ऊपर खड़ा है, वो किसी के भी ऊपर डिपेंड मतलब किसी के भी ऊपर वो मतलब डिपेंड बिल्कुल भी नहीं है, तो ऐसा पुरुष किसी भी औरत को ज़्यादा पसंद आता है। दोस्तों इस बात को ध्यान में रखें। या फिर ऐसा नहीं है और वो पुरुष अभी कुछ ऐसी पढ़ाई कर रहा है जो पढ़ाई पूरी होने के बाद वो फ्यूचर में मतलब भविष्य काल में उसको कोई ना कोई ऐसी जॉब मिलने वाली है, या फिर वो किसी ना किसी ऐसी पोजीशन के ऊपर जाने वाला है जिस पोजीशन के ऊपर जाने के बाद उसके ज़िंदगी में किसी भी चीज़ की कमी नहीं होगी, तो ऐसा भी पुरुष किसी भी औरत को ज़्यादा पसंद आता है। तो आपको दोस्तों डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको इन दोनों में से क्या बनना है, मतलब आपको अभी पैसा कमाने वाला पुरुष बनना है या फिर आपको कुछ ऐसा काम करना है जो काम करने के बाद फ्यूचर में आपको किसी भी चीज़ की कमी ना पड़े। तो आपको इन दोनों में कुछ ना कुछ तो डिसाइड करना पड़ेगा, तभी दोस्तों कोई भी औरत आपके ऊपर इम्प्रेस हो जाएगी। और उसके बाद जो तीसरे प्रकार के पुरुष है जो एकदम लास्ट है और दोस्तों कौन से है कि अच्छे स्वभाव वाले और अच्छे मतलब सेंस ऑफ ह्यूमर वाले, मतलब गुड सेंस ऑफ ह्यूमर। दोस्तों गुड सेंस ऑफ ह्यूमर इसका मतलब क्या होता है आपको पता है कि ऐसा पुरुष जो किसी भी व्यक्ति को हंसा सकता है, मतलब उसका स्वभाव है ना एकदम अच्छा है, मतलब वो ज़्यादा हंसी मजाक करता है, मतलब अगर कोई भी औरत दुखी हो गई और उसके पास आ गई तो उसका मूड वो पूरा का पूरा फ्रेश मतलब करता है। या, या, या फिर किसी भी औरत को ऐसा लगता है कि जब मैं दुखी होती हूँ ना, मतलब जब मैं सैड होती हूँ और इसके पास जाती हूँ तब मेरा दुख है ना, जो वो मेरा टेंशन है वो पूरा का पूरा गायब हो जाता है। मतलब एकदम अच्छा पुरुष है, एकदम मतलब हंसी मजाक मतलब ये जो पुरुष है ना ये ज़्यादा करता है। तो ऐसा हंसाने वाला और हंसने वाला पुरुष औरत को ज़्यादा पसंद आता है। तो आप अगर ऐसे दोस्तों बन जाओगे ना तो आपसे भी कोई भी औरत या फिर कोई भी लड़की चुटकियों में इम्प्रेस हो जाएगी। तो इस बात को आप ध्यान में रखें। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।